ही आज नंपढ़ित में विचारग विश्वास और इमार्थन वी के इस चैप्टर में बिष्यकली हम पढ़ने वाले है यहनध्र के बारे में बहुत करें में स्थूंकों के बारे में सातीच विश्णु माहगान के जो कई सारे ऑथार हुएन के बारे में बट यह है कि आज का जो वीडियो अपना बन रहा है या जो भी आप लोग श्टडी आज कर रहे हो इंपॉर्टन को उपर कर रहे हो तो ऐसे को बार-बार रिपीट होते हैं या फिर जिनकी संभाव रहा है है पेपर में आने की हम उसी की बात करें हैं बाते जो नोट्स अगर आप देखते हो तो चैप्टर के बारे में नॉलिज भी आ जाएगी कि इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे और इसके साथ साथ हमें यह भी आ जाएगा कि कौन-कौन से पॉस्चन इंपॉर्टेंट है तो यहां पे सबसे पहला जो कॉस्चन उठाया गया है वो यह है लेकिन आजे चलके हिन्होंने जब यह देखा कि आप जो पितностью है जो कोई नहीं है हर वेक्ति जो पित्पी पे आया है उसको मरना है यहां से चले जाना है उन्हों कि यह समय के लिए आया है ठीग है तो जब उन्होंने तक आहिए राजा और प्यषिक ठीप में बिने और ज तो थोड़ा से स्टोरी हम देख लेते हैं जैसे इनका जन्म लुंबनी में 563 इसापुर में इच्वाकुवंसी चत्री शाथक कुल के राजा सुद्धोधन के घर में हुआ था उनकी माता का जो नाम था ठीक है उनका नाम का महामया आगे इनका जन्म के साथ दिन बाद क्या ह फिर उसके बाद इनकी जो छोटी वहन थी में से आप यह कह सकते हैं इनका पालन पोशन किया जिनका नाम था महा प्रजापती गोंती अब जो जो चीज यहां पर मैंने ब्लू अना कलर में कर रखा है यह सरकल हो कर रखा है उसको आप लोग थोड़ा सा गौर करके ध्यान र मात्र परफम नौजासी सिसूर्ट का नाम था राहुल को जन्म विवा हुआ फिर आजए चलके वच्छा हुआ जिनका नाम था राहुल ठीच है धर्म पत्नी का नाम था यह सोधरा को च्याकर संसार को जल्म मरण दुखों से मुक्ति जिलाने के मार्ण यमसत्त के इस जी घ पिताजी से उनको भी छोड़ दिया और उसके बाद ये वैराजी परफ निकल गए में ये सत्य का पता लगाना चाहते है कि आकि सत्य क्या है हम आखिर प्रिथवी पे जो हम पैदा हुए क्यों पैदा हुए क्या इसका में कारड है ठीक है इन सब चीजों को और जैसा कि जर्म इसको मरना ही हुए दुक यह जो सरीर है सरीर जो repeating को नाम रहाता हैobra रिखेर लोगों से मुक्त दिलाने के लिए कि आप कि तरीखे से इन जीमन मरड के चक्कर consumption हो सकते हो इन्होंने ग्यान प्राप्ट किया। और उस तरीके से इन्होंने शिक्षाएं दिससाद को SK आजे चल के क्या हुआ वर्सों की कटोर्थ साथना के पश्चार्थ बोध गया में वहां पे बौधी विच्छी के नीचे बिच्छ के नीचे उन्होंने ग्यान की प्राप्ति की और यह सिव्धार से क्या बन गया है भगवान गुद्ध के उसमें आगे संदारी बाते हैं तो इस तरीके से वेखा ज ठीज ठीठी, सबसे पहला एक वृष्ध विकती जिसको उन्होंने देख लिया तो उन्होंने उनको लगा पहले राज महल में रतेते थे जैसे आप समझो की जब तो एक बार यह क्या हुआ बाहर नगर में गए तो उन्होंने चार चीजी देखी और चार चीजी को वज़े से इंका पूरा ध्यान था पूरा डाइवर्ड हुआ तो सबसे पहले उन्होंने ग्रिद वेक्ति देखा तो उनको यह लगा कि सायद मैं तो बिनकू लालाग हूं राजा की तैमली से विलाग करता हूं सायद मैं बुड़ा ही ना हूं लेकिन आगे चलके जब इनको सत्त के साथ जब यह औगत हुए तो पता लगा कि इनको भी टड़ा ही नहीं है ना तो सामने वाले को देखा और फूचा और फिर बाद में पता लगा कि जो उसके गटी तो रहा है कि बुiper दिखा लेकर लेकर जा तो इसकी वज़े से उनको यह समझ में आया कि मुझे भी एक दिन मरना तय है और लास्ट में उने देखा चौथ था जो कि सबसे जादा इनको ध्यान आकरसित किया एक सञ्यासी का देखा जिनके चेहरे पे विल्कुल तेज तो उन्होंने अपने जो साग्ती थे उनसे पूछा यह कौन है तो उन्होंने बताए कि यह वह वेक्ति हैं जिन्होंने वैरा के धारण के लिए घर परिवार को छोड़ दिया है ठीक है सञ्यासी के जीवन बैतित कर लग रहा है इस तरीके से उन्हों ने बताया तो उनको लगा कि यह लगती ज्यादा अच्छी जिसमें हमें किसी से कोई इस प्रकार की चीज़ें नहीं तो आगे चलती रही चलती रही चलती रही एक दिन ऐसा आया कि घर परिवार छोड़ तो कई बारे चार चीज़े भी तो पता लगी गया ठीक है चलिए यही है महात्मा बुद्ध आप देखते हो कि आज एक एंपूराइज बना दिया गया हाला कि वास्त विक्ता देखा जाए तो क्या है किसी तो नहीं पता ठीक है क्योंकि उसमें फोटो थोड़ी जलता था क्या फोटो क्लिफ कर लिया चलिए आगे स्पेलिंग में खोल सकते हैं थोड़ा ध्यान रखिएगा महात्मा बुद्ध की सिक्षाओं के अगर मैं बात करूँ ठीक है तो देखें बहुत दर्तन के अनुसार विश्व क्या है अनित्य है अनित्य मुलब वह यह सास्वत नहीं है अमेसा अना चेंजिस होते रहे करते हैं और यह आत्मभीन है क्योंकि क्योंकि यहां कुछ बी कख़ा कुछ बीस रात दो लंबना समय होना ही होना इकितना हृत है चाड निंट की जिंदगी है इस तरीके इस घ्रृत है तो आपने देखा कि इतने बड़े वेक्ति जिन्होंने इतनी सारी इंडुस्ट्री को स्थापित किया इनकी वजी से ना जाने कितने लोग है जो इनकी कमपनी में काम कर रहे हैं घर परिवार को चला रहे हैं तो आप समझ लोगी ऐसे महापूरुष जो आता है ना बड़े वैसे जो होते हैं जो आर्मी वगरे में होते हैं उनको सहीद का नाम दियाता है लेकिन आप यह समझो कि उन्हों वह इतने बड़े होने के बावजूद के विप्ति तो आनी आनी है कोई छोटा हो कोई बड़ा ह इसलिए आप लिकाए और साथी साथ दूसरी चीज़ क्या है दुख जब तक यह सरीर है तब तक तो तुम्हें दुख होना ही होना है हां उस फल की खुसी मिलेगी जब तक दर्द नहीं है तब तक खुसी है जिस दिन दर्द आएगा उसमें फिर दुख आजाए ऐसा होना ह कि अगरी है और सुक और दुख तो लगा ही रहता है जिन दिन जैसे रात और दीन होता है सुक और दुख होता है तो इन्हीं सब इस चीज़ों के बारे में इन्हों बहुत बढ़ी या डंच से डिस्क्राइब किया बताया है कि इस छड़बंगुर संसार में दुख मानों अंतर रही तक तो है बुद्ध ने बताया कि घोर तपस्यत था विशसक्ति के बीच मध्यम मार्ग अपना कर जो मानों है जिसके दुखों से मुक्ति प्राप्ट कर सकते हैं अब जैसे होता है यह कोस्चन की जब संसार में दुखी है तो मुक्त कैसे हो सकते हैं आखिर इस चीज़ बताया कि मत्रों मार्ग भी यह मत्रम मारिक कर रास्ता जिससे तुम मुक्त हो सकते हो क्या है बुद्ध का विश्वास्ता कि समाज का निर्मान इंसानों कि और आज आख देखते हो को बड़ा चोटा को आयसा को एसा किसने बनाए बगभान न है यह तो आप लोगो के परती भावना यह अच्छी रखनी चाहिए आगे बुद्ध ने जनम रित्व के चक्ट से आजादी आत्म ग्यान तता निर्मारी के लिए सम्मय कर्म की कल्पना की है यानि कि इन्हों कि कर में यह ज़्यादा इसके हैं कर से कंमें यह बहुत जादा करता है कि आपका जीवन धित लिकेगा होएगा धिस्ट्र वॉड़ उकलीं से कज्टबाइरन आज डिस्ट्र अगया तो हम सोचते हैं कि कैमरा आ जाएगा तो कुछ और चीजे करना है व्यक्ति इच्छा से क्या है जूड़ा रहे हैं अगर इच्छा खतम हो जाए और दूसरा एहम यह तो मेरा है इहम जो है अगर घ्रक चाहिए तो इन्होंने बताएं कि निर्वाड का अर्थ होता है जो कहते हैं निर्वाड की प्राप्ति हो गये व्यक्ति जब मर जाता है इच्छा हो जाती है जिन्दा तो अग्ला जनम होगा तो हम ऐसे करेंगे और जनम होगा तो मैं ऐसे करेंगे, ऐसी Lore Goi, एहम और इछा का समाप्त हो जाना जिससे घर छोड़ने वाले दुखों को चकर का अंत हो सकता यानि कि घर अगर छोड़ देंगे तो जो दुख होता है, उसके लिए उन्हों ने जो आखरी निर्देश दिया वह इस प्रकार था कि तुम सब अपने लिए पुधी जोती बनो क्योंकि तुम्हें खुदी अपनी मुक्ति का रास्ता डूड़ना यानि कि हर इंसान अपनी मुक्ति का रास्ता खुदी डूड़ना पड़ेगा उसको समझाए नहीं कोई बतायेगा नहीं हां मलब आज समझा सकता है बता सकता सिर्फ इतना ही कर सकता है दूड़ना तुम्हें खुदी पढ़ेगा जिसे पर जांपल हम से आप पढ़ा सकते हैं उन्हीं पढ़ना तो तुम्हें बहुत अच्छा गए लेकिन तुम लिखने पाए तो इस किस तरी के संभुत हो सकते हैं इस सारी बाते उन्होंने रखी ठीक है तो इसको याद करके रखिएगा अब सेम ऐसा ही आता है जयान दर्म के बारे में जिसमें हम पढ़ते महावीर स्वामी के बारे में इनकी भी कुछ स्टोरी वैसी ही घर परिवार छोड़ के निकल गए जैन्दर्म की मानतवफूर स्ट्शाहों का संचेप में बढ़न दियों संचेप का मुलगता चोटा क्या हूं जयान दर्म की सिक्षा एं इन्होंने सबसे पहले कुछ बाते रखी जैसे सबसे पहला इन्हों रखा है अहिंसा अहिंसा कर्म तर्था मुक्ष्का सिध्दान त अहिंसा साथ तस्ते यह सब चीज लेकर चले आते हैं तो आपको यह समझना है कि अभी पूरा की पूरी चीज लेकर नहीं है अहिंसा का मलब क्या होता है कि हमें लड़ाई जगड़ा नहीं करना मलब कोई बी ऐसी चीज जिसकी वज़े सम्झ दूसरों को हानी पहुंचाते हैं वह नहीं करना तो क्या लिका है सभी जीओं के प्रतहिंसा के सिदात को अपनाने के सिक्षा पर जैन धर्म में विसेस जोर नहीं दिया है जानुवरों इसानों जानुवरों पेड़ पौदों और कीडे मखोड़ों को न मारना जैसे जैन धर्म का केंद्र विंदू है इनका मन्ना एक चीज में क्या है एक परकारता जीव है कि सिदे के अंदर प्रान है तो हमें है कुछ इस तथरीकर की सीजह नहीं तो आपको अबी समय आपने कों चलाने को गर तेना है अब फर चोड़ना होता है किगया पर चूड़की कि वहाँ पर टॉरे ज्ञान की प्राप्टी कर लिए तो सबसे पहला ठास्क क्या है घर परिवार को छोड़ना माजने कितने अब कितने बाप सूझना पड़ जाता किस तरीके से हम छोड़ें किस तरीके से घर परिवार का रिड़ अदा करें परिवार में तो बहुत कुछ दिया है ना अब हम ऐसे तोड़ी नहीं कि ज्यान हुआ घर छोड़के चलेगा ऐसे तो मेरी बात है तो बहुत सी तो इनका में कहना है कि त्याग कर सकता है दूसरा नम्मर पर कपस्या कर सकता है तो आगे क्या होगा यह सब चीजे किस से संभव हो सकते हैं अगर हम संसार को त्याग देंगे तो ही वह हो सकता है कि हम मुक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं आगे अत्व मुक्ति के लिए विहारों में निवास करना एक अनिवार निए्ट विहार क्या hem जग घर परिवार चोड़ दिया अब जहांपे रहा सुरूуляр उनको वियार को टिर्य रत्न की बात करते हैं तो जयाहें धर्म कि'llृ मनुष्य के जीवन लक््ष क्या होना चाहिए?. प्रिम्णू क्या होना चाहिए ? यह ना दो छायर घडय को होना ही म hm 12 से प्रात्त करने के लिए त्रीरत्म का पालन बहुत जार जरूरी है एक अच्छा चरित्र है आगर किसी व्यक्ति का किसी इंसान का चरित्र अच्छा होने की वज़े से उसका जो ज्ञान हो भी बहुत सुद्ध होईगा चरित्र अगर सही नहीं है तो उसका ज्ञान भी सुद्ध नहीं हो सकता आगे बढ़ते हैं कठोर तप मावीर स्वामी ने क क्यार को प्रयास कर रहे ह сразу सटेवी आत्मा को तकि रही है करते हैं कि और इनके पाँस महाल क्यों है करना वियसे प्राइब हत्याग होगा इसेता नियुक्ष्य पालत करने सहाध estoy हो जाता है संद्मारी बात चाली बात कर लेते हैं अगला समझते ये वाई आज का प्रस्ण है आज का प्रस्ण आप लोग देख लीटे क्या मात्मा बुद्ध का जन्म कहां हुआ मात्मा बुद्ध का जन्म का हुआ तो अगला अगला बुद्ध को निरुवाड की प्राप्टि का हुए है आधा ना मैप के लिए इंपॉर्डेंट है तो याद करके रखिएगा चलेगा अबागी एक चीज इंप्रॉमेशन और कि यह है हमारा आप अभी मैं बता रहता है कि अभी मैं कुछ समय के बात अभी स्टार्ट करने वाले इसमें आप तो पांच सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा तो आप अगर यह डाउनलोड कर लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा अच्छा कोसिस हमारी यह रहेगी कि आपका नेट ना ख है ना तो बस फैला दोगी ना आप मार्केट में फैल जाना चाहिए कि इस तरीके की चीजें भी मार्केट में उख लगाए तो उसमें आप क्या कर सकते हो कि यह पे करते देंग ले सकते हैं साथी के इस्टूप के संवेश्चन में भूपाल की बेगों का क्या होगता नहीं चाहिए नंबर में आता है कई बार पूछा है और इस बार भी आने की सम्भावना इसको ज़्यादा है बेसिकली क्या है स्टूप क्या है मिट्टी के टीले होते थे आगे चलके स्टूपों की परंपरा बुद्ववान से पहले होई लेकिन आजे चलके इन स्टूपों में बुद्ववान से संब्दित उनके जो अस्तियां हो गई कोई भी चीज हो गया वो उसको डालकर इस्टूपों की और वह बढ़ा देते थे ठीक है जिसकी महानता और बढ़ जाती थी ठीक है इसका काम किसने करवाया था यह सब काम करवाया था अब बात यहां पर आती कि द कोई भी चीज अच्छी लगती है तो उस समय क्या होता था अंग्रेज वगर वह जैसे मालों कोई चीज अट्रेक्टिव लगा तो उसको नो वहां से निकाल के ले जाने की पोसेस करते थे कि भाई इसको ले चलेंगे मूजियम में रखेंगे इस परकार की चीजे करते थे दो नष्ट हो जाते है उसको ले करकी लिए करकी दिल जश्पी दिल जपिंग मूता हूँ आगे प्रांसी से उन्हें अच्य हालात में बचे साची के संध्रादी में परदरशित करने के लिए साजहां बेगम से France मिलने जाने की जाने की इजाजड एड good जो म्रोख साजहां बेगम यहाद की साजहां बेगम है साजहां भेगम के बहुत पूझबूश से इसका पूप संतिक्यों से संतुष्ट कर दिया तति पुर्ति क्रतियfolg objet और Πोबालक के साथ को जैसे साजहां बेगम mental है तप्राची रख रखाओ के लिए धन दिया धन ब hybrid साथी के ऐस्थी संग्रे में पहट ही क्योंत कि बीगम का बहुत ही जादा बनवाने के लिए अनुदान दिया और वहां रहते हुए जॉन मार्सल ने उप्युक्त कुस्त के लिखे इस प्रकार से विभिन खंडो के प्रकासन में भी सुल्तान जहां बेगाउं ने अनुदान दिया था और इसलिए यदि यह स्थूप समू बना रहा तो इसके पीछे सबसे पहले साज यहां साज यहां बेगम की विजयो बेटी है उनका नाम है सुल्तान जहां बेगम और इन्होंने क्या किया था साची को बचाय रखने में बहुत ज्यादा इवदान दिया था संग्डारी बाद चलिए अब थोड़ा सा और आगे बढ़ लेते हैं अगला को सबस्पर बनाने के परंपरा बुद्ध से पहले ही रही होगी of दोंधर्म से जोड़ गये तिक यानि कि बत बनाने के परंपरा रही हो गयी लेकिन आगे चलके दिरे दिरे बहुत से जोड़ दिया गया ज़िए इस्टूपों में ऐसे आउसेश रखे जाते थे एए जिनने पवित्र समझा जाता था अता समुछे स्थूप को ही बूद और जर्मके प्रतिक के रूप में प्रतिष्था मिली साची तस जगों से पर इस्टूफ बनाने का दो जगह यारी जो भी ऐसा जगह जो माहतमा बुद्ट से रिलेटेड हो, वहां पर इन्हों क्या किया इस्टूफ बनाने का काम करते हैं इस्टूफ पो वेधि काऊ उत तका स्थमभग पर मिले अविल्यकों से उन्हें इनने बनाने और सजानी के लिए दान का पता चलता है कुछ दान राजाओं के द़रा के दानुटॉ इस तो बनाने के लिए उसके तोरड दوार को बनाने के लिए कई सारे लोगों ने दान दिया था तो यहां पिर देखिए कुछ वेदिकाहों से पता लगता है कुछ इसके इस्थमभो यानि इस पर इस्टोरी लिखी हुए न चित्रों के माद़न से समझाई जाती उससे कुछ चीजी बनी हुई है इसे यह पता लगता है कि बहुत सारे लोगों ने क्या दान दिया है, जैसे कुछ दान किस ने दिया है, राजाओं ने दिया है, कुछ साथ वंस, साथ बाहन वंस के राजाओं ने दिया है, कुल्फ सिल्फकारों ने दिया है, कुछ नॉर्मल वेक्तियों ने दिया है, तो यह सब सब के सहयोग के द्व के द्वारा होता है उसी प्रकार से ऐसी चीजों का भी निर्मार सुप्य स्वयों के द्वारा ही होता है इस तुपों को बनायने के लिए कुछ दान सिल्पकारों के द्वारा कुछ बैपारियों की स्रेडियों के द्वारा दिया गया था अज़ा स्रेडी किसे कहा जाता था बैपारियों के समो के स्रेडी कहा जाता ठीक है उदारर के लिए साची के एक तोरड़ द्वार का हिस्सा हाती दात का काम करने वाले सिर्फ कार के दान के द्वारा बनाया गया है, यानि कि यह जो तोरर द्वारा है, उसका एक हिस्सा जो है, एक वेक्ति जो की हाती दात का काम करता था, उससे कुछ डिजाइनी बनाने का काम करता था, ऐसे वेक्ति ने क्या किया था, दान दिया था, जिसके द्वारा इससका न और विच्चुनों ने बहुत ज़्यादा युगदान दिया है विच्चु और विट्कुनी कौन ऐसे लोग जो घर परिवार को छोड़ दिया और जो पैसा वैसा है उठा के दान दे दिया यह जी इसा आपने देखा कि बहुत सारे मंदिर बनवाने के लिए कई लोग जो है अपना घर हो गया जो के पास संपत्ती होती है उसको बेश कर दान दे जाते हैं ऐसा भी बहुत से लोग होते हैं तो इस तरीके से पांचवापना यह हो गया आगे बढ़ते हैं यहां पर देखिए हम अगला है साची के मुर्थिकला को समझने में बहुत रिसाहित के ज्यान से कहां तक सहायता मिलती है मिलती है अब यहां पर question आपसे हैं कि जो मुर्थि हैना मूर्ति कला मुर्थिकला से हम किस तरीके से budget के सबढ़ सकते हैं तो हमें ही पता है कि हर एक मूर्ती बनाने का अपना एक रिजन होता है और हर एक मूर्ती हमें कुछ-नकुछ बताती है तो उन से हमें क्या क्या चीद समझ में आता है उस्षिक के बारे में समझते हैं और वो तपष्या का एसा दिखाया हूं हलाकि उसमें मने दिया नहीं है लेकिन वह ऐसा दिखाया गया है साची में संदर इस्तरिओं की मूझत खिलें जो की तोनर द्वार की किनारे एक पेड़ को पगड़कर जूलती हूँ धिकाए गये जैसे ये इस तरीके से ऐसे मुर्ती का त्याग और तपस्या को कई रिस्ता विजर नहीं आता है यानि कि इस मुर्ती को देखके ऐसा नहीं लगता था कि कोई चाग कर रखे या पर कोई तपस्या कर रखेंगे कि एसाल पर्मपराओं के अध्युन से वे ये समझपाये कि संस्कृती भासा में वर्भी मुलव कि किसकी मुर्ति है साल मंजिकादी ए लोग परब्रा में यह माना जाता है कि इस तरी द्वारच होए जाने से बिच में फूल खिल जाते थे यानि कि ऐसा ब्रिट से जिसमें जो ऐसा समलुक जिसमें कोई फूल नहीं आता था ये इस तरी अगर एक पाट टॉच कर लिए तो उसमें फूल आ जाता था लएक तरीकित समझें की सुभ म मैंना जाते है और इसके कारट एक प्रियुक्त होए यानि इसस्तूप पे इनको क्यों यहां पर भी कहा जाता है देखिए गज हाती बना हुआ ने इस तरीके से हाती बना हुआ है यह बीच में जैसे होता है एक कलर्स टाइप में कुछ फूल वगरा ले रखें अब हाती गिरार है ऐसे आपने मुर्ती में भी देखा हुआ गागा बीच में बाया लश्मीजी है औ हाती इस तरीके से फूल बरसा रहे तो यह उस तरीके से बनाएगे ठीक है आगे अगला समझते है यह देखिया यह साप के बारे में दिखाए गया साची में साची में जातकों से ली गई जानवरों की कहानिया ऐसा लगता है कि यहां पर लोगों को आकसित करने के लिए जानवरों को उत्क्रिड किया जाता था जैसा हाथी को उत्क्रिड कर दिया अच्छा लगते थे ठीक है और अच्छा लगते हैं और उत्क्रिड मुर्तियों को देखने वाले उपासर इसे माया और दोनों हे मानते हैं कि इतियासकार इस से कंध्यूज है कि मा smelling अमया भी हो सकती है इसके साथ रिवह बहूं देखने को सकती है कई इस दंबोंपी सपों का उसक्रिड के द्वारे रषए साची की मूर्थी काला को 25 बहुतपत देखने को इंल सते साहित वैसनो बाद log किसको हम कह सकते हैं आपने देखा कि अलग अलग जैसे विस्नो जी के औतारों को कभी कृष्णजी की रूप में दिखाया गिया हैं हागा तो अलकु लगा अतार में दिखauptे तो डिकल जाते हैं जो अपने तो अलग लग चीजे बताई गई है कुणी के बारे में सिव जी को देखो शिविलिंग के उपर में दिखाया गया है और आज कल तो बहुत सोसल मेडिया पर बिजिन प्रकार के उनके चित्र बना के दिखा गिए जापने कि सुझी आसे टांडो कर रहे हैं तो कुछ कर लों त तो इस इन्हीं चीज के बारे मैं पूछा गया है तो क्या लिका है बहुत धर्म और जान धर्म के साथ साथ कुछ अलग परंपराओं का भी विकास हुआ जिने आज हिंदु धर्म के नाम से माना जाता है हिंदु परंपरा जिसे जिसमें विष्णु जी को मतपूर देवता इनको वैष्णु कहा गया है वह संकल्पना जिसमें शिवजी को परमिष्णु ते रूप में श्विकार किया गया उनको क्या कहा गया शैवका आगे इसमें विष्ण देवता की पूर्या को खास मत्त दिया आता है इस प्रकार से आरा आधना में उपास्णु और इसमर की विष्ण का रिस्ता प्रेम और समर्पड का दिखाया गया जैसे मीरा बाइं को देखी प्रेम का दा ना किस्दी के साथ तो उस तरहीं के सथा और समर्पड क्या होता है पूरी तरह के समा आप पही निर्भाण ऐसा वेश्णु गाद में कई आतार से इरध इर प्रतितलियो कि निर्मार का एक मतपूर तरीका है यानि कि किसे होता ने कि अपना एक स्वरूप उन्होंने जो दिखाया तो उसकी बात की जारी आगे कई अतारों को मुर्तियों के रूप में दिखाया गया है दूसरे देवताओं की मुर्तिया बनी हुए शिव जी को उनके प्रतिक ही देखने को मिलेगा लेकिन नए ने जहां मुर्तिया बना दी जाती है तो महां पर देखतो शिव पार्विती जी और इस तरीके से बनाने जाते है ठीक है आगे ऐसे सारे चित्रड देवताओं से जुड़ी हुई मिस्रित और धारणाओं पर आधारित है उनकी खूबिया जहां पर तो सिटिंग पोजिशन हो था है आप अपने देखा होगा यह जो राइट वाला पैर है करे लैप पलिप ऊपर होता है ठीक है बैठते हैं किस पर बैठते हैं वो एक सेर का खाल होता हुआ उस पर बैठते हैं दूसरी चीज़ आपने तिरसूल होता है उनके हाथ म अगर कोई गले में नपेट के आते तो तुरत ध्यान आएगा कि हाँ गवान सिवके भी गले में ही जटाच चंद्रमा आपने देखा होगा तो यह क्या है सब प्रतीक है ना डंबरू देख लिया आपने है आपने चक्र देख लिया तो चक्र से क्या ना समझ में आएगा अधी अधि आधि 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 जो कि यह सोच के अंकार नियती वादी में कु रहें पहले सी के रहjdए मिहां सब कूछ पूर्व नियधारी जबकल का भाती परमपरा को मांते है कि यह जो कि नियतिवादी कहा है यह किसी परकार के कारण या परिड़ा हमने विश्वास में रखते हैं कि वहाई जो भी चीज तुम्हारा साथ हो चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो चाहे बुरा हो सब पहले से जारित होता है मखाली गोश्याल जो कि नियतिवादी के क्या है श् Ils שנ के अधार है आगे डोरों के विचार को निस्दों के दार्शनिमरों से क्या बिचार है आपसे वयां आती यहां नियतिवादी सुख और दुख को पुर्व निर्दारित मांते हैं जो भी चीज़ हो रहा है चाह सुख हो चाह दुख क्या है पुर्व निर्दारित है और मुर्क विद्वान दोनों ही पुर्व निर्दारित रास्ते से होते हुए दुखों का निर्दान करते हैं ठीक है आपर आपर मुर्खता हो देना क्या मुर्ध से पहले इसका रहे है जो तो है अनुची एक खेण गोंगी मृत्व जीनी नहीं होता है है आप इसको किलिक किजे डाउन्रोड किजे आपको के लिए बनाएगा और देको भाई एक सिंपल सी बात है कि आप